वहीं नेताओं द्वारा विकास कार्यों की श्रेय लेने की होड़ मची हुई है। इस बीच badnawar में मां नर्मदा परियोजना भी सम्मिलित है। भाजपा के कार्यकाल में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा badnawar में कोटेश्वर में नर्मदा परियोजना की घोषणा की गई थी। वह परियोजना पर कार्य की शुरुआत की गई थी। इस बीच कांग्रेस सरकार बन गई। इसी को लेकर badnawar में नर्मदा परियोजना को दोनों ही पार्टी भुनाने में लगी है। इसी बीच badnawar क्षेत्र में मां नर्मदा कलश यात्रा प्रत्येक क्षेत्र में निकाली जा रही है, जिसमें बड़ी संख्या में मातृशक्ति अपने सर पर कलश रखकर मां नर्मदा की आराधना करते दिखाई दे रही है। इसी को लेकर भाजपा के जिला उपाध्यक्ष डॉक्टर प्रहलाद सिंह सोलंकी से चर्चा की गई तो उन्होंने बताया कि मां नर्मदा परियोजना का शुभारंभ भाजपा के कार्यकाल में 2016 में हुआ था और उसका शिलान्यास भी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ही करेंगे। कलश यात्रा के बाद कहा कि हमारे क्षेत्र में मां नर्मदा के आगमन पर सभी क्षेत्रों में खुशी है व जिसको लेकर बालिकाएं माताएं आस्था के साथ कलश यात्रा में सम्मिलित हो रही हैं। वहीं दूसरी ओर कांग्रेस के पूर्व मंत्री हनी बघेल मां नर्मदा परियोजना को अपने कार्यकाल में अपना बता रहे हैं। साथ ही भाजपा की कलश यात्रा के एवज में कांग्रेस चुनरी यात्रा निकालने जा रही है। जहां एक और उद्योग मंत्री राजवर्धन सिंह दत्ती गांव द्वारा क्षेत्रों का दौरा करते हुए कांग्रेस से भाजपा में कार्यकर्ताओं, पदाधिकारियों को सम्मिलित कर कांग्रेस को सट्टे में लगाकर खड़ा कर दिया है, तो वहीं भाजपा से कांग्रेस में ध्रुव नारायण सिंह द्वारा भी सैकड़ों कार्यकर्ताओं का भाजपा से कांग्रेस में सदस्यता दिलाना बताया गया था। इसको लेकर भाजपा के जिला उपाध्यक्ष डॉक्टर प्रहलाद सिंह सोलंकी का कहना है कि ध्रुव नारायण सिंह भ्रामक प्रचार कर रहे हैं। भाजपा से कांग्रेस में उनके द्वारा पहले भी 500 से 600 व्यक्तियों का कांग्रेस में जाना बताया और आज फिर वही 100 से 300 कार्यकर्ताओं का भाजपा से कांग्रेस में जाना बता रहे हैं, जो सरासर गलत है। badnawar में भाजपा बहुत मजबूत स्थिति में है। पूरे दूर नारायण सिंह जी को ऐसा लग रहा है तो वह कितने कार्यकर्ता बता रहे हैं, उनकी लिस्ट मीडिया को दें, सच और झूठ सामने आ जाएगा। भाजपा से राजवर्धन सिंह दत्ती गांव विकास का दूसरा नाम है और यह badnawar से पचास हजार से अधिक मतों से विजय होंगे। बाइट badnawar से जितेंद्र पाटीदार की रिपोर्ट।
सर, दो दिवस पूर्व भाजपा छोड़कर कांग्रेस में आए ध्रुव नारायण सिंह जी, जो स्थायी प्रत्याशी भी माने जा रहे हैं, उनके द्वारा कुछ माह पूर्व 500-600 व्यक्ति को भाजपा से कांग्रेस में आना बताया गया और अभी उनका कहना है कि 250 से 300 व्यक्ति भाजपा छोड़कर कांग्रेस में आए, तो कहीं ना कहीं भाजपा में असंतुष्टि, इस बारे में क्या कहना चाहेंगे आप?
ध्रुव नारायण सिंह जी का कहना बहुत गलत है। वह इस badnawar विधानसभा की जनता को गुमराह करना चाहता है। जो पहले भी बताया, कहीं भी भारतीय जनता पार्टी का कोई कार्यकर्ता कांग्रेस में उनके साथ गया नहीं और अभी भी जो बता रहे हैं कि 200-300 कार्यकर्ता बीजेपी के छोड़ के कांग्रेस में, उसमें भी कोई सच्चाई नहीं है। अगर उनको ऐसी सच्चाई लगती है तो हमारे IT cell को लिस्ट दे कि भाई, क्योंकि हमारी भारतीय जनता पार्टी के सभी सदस्य ऑलरेडी ऑनलाइन सदस्य बने तो क्यों नहीं वो, अगर उनको ऐसा लग रहा है कि भाई भारतीय जनता पार्टी के सदस्य तो IT cell को लिस्ट देके उसकी सूची मांग सकते हैं। कोई भी भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता उनके यहाँ कांग्रेस में सम्मिलित नहीं हुआ। हमारे उद्योग मंत्री, हमारे विधायक जी उद्योग मंत्री आदरणीय राजवर्धन सिंह जत्तीगांव गांव-गांव का दौरा कर रहे हैं, उसमें कांग्रेस के छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में कई कार्यकर्ता शामिल हो रहे हैं और हम हम बड़े उत्साहित हैं क्योंकि हमें पूरा जन समर्थन मिल रहा है और हम कम से कम पचास इक्यावन हजार से भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार राजा राजवर्धन सिंह जी उद्योग मंत्री इस विधानसभा से भारी मतों से इक्यावन हजार से जीतेंगे और भारी मतों से जीतेंगे और हम आगे चुनाव में भी हमारे जीत के जाएंगे और बदना विधानसभा में फिर badnawar का नेतृत्व करेंगे, यही मेरा कहना है।